दोस्तों क्या कभी आपने सोचा कि एक रोकेट को अंद्रिक्ष में भेजने के लिए किसी स्पीड से लॉंच करना पड़ता है। रोकेट की स्पीड के बारे में सुनकर आप जरूर चौक जाओगे। एक रोकेट को धर्ती की कक्षा यानि और्बिट में अंटर करने के लिए मिनिममम 28,336 km पर और की स्पीड से लॉंच करना पड़ता है। और अगर रोकेट को मून या किसी दूसरे प्लैनेट पर भेजना होता है, तब रोकेट को 11 km पर सेकेंड यानि करीब 40,000 km पर और की स्पीड से उड़ाना पड़ता है। 19 जनवरी 2006 में जब नासा ने नियो होरा चैन रोकेट लॉंच किया था, तब उसकी स्पीड 58,000 km पर और थी, जो अभी तक की सबसे मैक्सिमम स्पीड है।